हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है Tanya fashion art YouTube channel पर। मैं दीपिका कुशवाहा आज आपको बहुत सुंदर Purse बनाना बताऊंगी। तो ये देखो, मैंने पीस को रेडी कर लिया है और इसमें मैंने सिलाइयाँ भी लगा ली हैं और इसमें मैंने बीच में फॉर्म सीट लगाई है। तो इसकी चौड़ाई है तेरह इंची की और लंबाई है इसकी इक्कीस इंची की। अब इसे हम लंबाई की साइड से पहले फोल्ड करेंगे। तो ये देखो, मैंने लंबाई की साइड से फोल्ड कर लिया है। इसमें बीच में हम निशान लगाऊंगी। तो बीच में मैंने निशान लगा लिया है। अब इस निशान पे से हमने दो इंची की नीचाई लेंगे। तो नीचे की साइड में निशान लगा लिया है। अब जहाँ से हमने बीच में निशान लगाया था वहाँ से हम दो इंची का गैप देंगे इसमें दोनों साइड पे। तो देखो, दोनों साइड पे मैंने निशान लगा लिया है। यहाँ पे हम तनी अटैच करेंगे। तो मैंने तनी भी बना ली थी, रेडी कर ली है। इसमें भी मैंने फॉर्म सीट लगाई है तनी में भी। इसकी चौड़ाई है एक इंची की, लंबाई है इसकी बाईस इंची की। तो आपको इस तरीके से तनी को कपड़े को देखो अंदर की साइड मैंने फोल्ड किया है और चौखोर में आपको सिलाई लगा देनी है। तो देखो, दोनों साइड मैंने इसी तरीके से करी है तनी। तो देखो, मैंने जॉइंट कर ली है, सिलाइयाँ लगा ली हैं दोनों साइड पे हमने। अब इसको हम बराबर फोल्ड करेंगे चौड़ाई की तरफ से। तो आपको इस तरीके से रखना है हमें पीस। अब हम नीचे की साइड पर निशान लगाएंगे। डेढ़ बाई डेढ़ का हम बॉक्स बना लेंगे। तो ये देखो, एक बॉक्स मैंने बना लिया है। दूसरा बॉक्स हम दूसरी साइड पे बनाएंगे। तो इस तरीके से हमें ये दो बॉक्स बना लेने हैं। अब इन बॉक्सों की हम cutting करेंगे। ये मैंने बॉक्सों की cutting कर ली है। अब ये मैंने पॉकेट बनाने के लिए कपड़ा ले लिया है। इसकी चौड़ाई है आठ इंची की और लंबाई है इसकी साढ़े चौदह इंची की। तो मैं इसको देखो इस तरीके से हमें रखना है। पहले हम इस पर चैन अटैच करेंगे। चैन पे हम इस तरीके से रख के और सिलाई लगा देंगे। तो इसके बराबर की हमें चैन बराबर की लेनी है, जो हमने पॉकेट के लिए कपड़ा लिया था।
सिलाई मैंने लगा ली है चैन पे। अब इसे हम अंदर की साइड फोल्ड करके और ऊपर की साइड से हम सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई मैंने लगा दी है। और इस पॉकेट वाले कपड़े को हम इस तरीके से रखेंगे इसके ऊपर से और किनारे किनारे से हम सिलाई लगा देंगे। तो देखो किनारे से मैंने सिलाई लगा दी है और जो अंदर की साइड हमारा कपड़ा निकल रहा है उसकी हम कटिंग कर देंगे। तो ये देखो अब मैंने एक इसके मैचिंग का कपड़ा लिया है। इस तरीके से आपको पट्टी ले लेनी है और पट्टी हमने चैन के किनारे से रखी है और दोनों साइड पे हम सिलाई लगा देंगे। तो ये देखो पट्टी पे मैंने दोनों साइड से सिलाई लगा ली है। अभी पहले हम इसमें लॉक डालेंगे। लॉक मैंने डाल दिया है। अब साइड से हमारी अभी पॉकेट बंद नहीं हुई है तो हम साइड से सिलाई लगा देंगे। साइड से मैंने सिलाई लगा दी है। जो एक्स्ट्रा कपड़ा था उसकी मैंने कटिंग कर दी है। अब ये देखो हमारी पॉकेट रेडी हो चुकी है। अब हमें ऊपर की साइड भी चैन लगानी है तो इसके बराबर की हम चैन ले लेंगे। तो मैंने बराबर की चैन कटिंग कर ली है। अब आपको इस तरीके से चैन को रखना है उल्टा और सिलाई लगानी है। तो सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसको भी हम इसी तरीके से दबाएंगे अंदर की साइड पे और किनारे से सिलाई लगा देंगे। तो सिलाई मैंने लगा दी है। अब चैन के हमने दो पीस कर लिए हैं। अब दूसरी साइड भी हम सेम तरीके से अटैच करेंगे। इस पर भी मैंने सिलाई लगा दी है और इसे भी हम अंदर की साइड फोल्ड करके और ऊपर की साइड से सिलाई लगा देंगे। सिलाई मैंने लगा ली है। अब इसमें हम लॉक डालेंगे। लॉक हमारा डल चुका है। अब इस Purse को हम उल्टा करेंगे। उल्टा मैंने कर लिया है Purse को। अब साइड से हम दोनों साइड से सिलाई लगा देंगे। सिलाई मैंने लगा ली है दोनों साइड पे। अब जो हमने बॉक्सों की कटिंग की थी इस तरीके से पकड़ के और सिलाई लगा देंगे हम। सिलाई हम दोनों साइड से लगा देंगे। सिलाई मैंने दोनों साइड से लगा दी है। अब इसे मैं आपको Purse को सीधा करके दिखाऊंगी। और देखो इसका बनाने का तरीका बहुत सिंपल था, आप बना के देखना और कमेंट में बताना आपको ये Purse कैसा लगा। देखो मीडियम साइज का Purse है और बहुत प्यारा लग रहा है बनके। देखो पॉकेट भी कितनी अच्छी बनी है इसकी। आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर करें। Thank you.